आज का हमारा topic structuring a scene होने वाला है, जो कि emerging form of literature का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है। फिल्म नैरेटिव के अंदर भी ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है कि कैसे आपने एक सीन को स्ट्रक्चर करना है। इसको हम आज Urdu और Hindi में एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। इस टॉपिक के अंदर हम जिन चीज़ों को कवर करेंगे उनमें goals and objectives, setting, character, conflict, emotional beat, rising action, climax and turning point, resolution, transition और पेसिंग शामिल है। तो बगैर टाइम वेस्ट करते हुए हम स्टार्ट करते हैं हमारा आज का ये टॉपिक। तो सबसे पहले हम डिफ़ाइन करते हैं सीन को कि आखिर सीन क्या होता है, सीन से क्या मुराद है। सीन से मुराद पूरे ड्रामे के अंदर एक छोटा सा पर्टिकुलर इवेंट होता है जिसको उन कैरेक्टर्स ने नरेट करना होता है जो उन्हें स्क्रिप्ट के हिसाब से दिया गया है। उन्होंने उस सीन के हिसाब से अपने इमोशंस बनाने हैं, उन इमोशंस को कन्वे करना है। उसी सीन के हिसाब से जो डायरेक्टर है, जो प्रोड्यूसर है, वो चीज़ों को प्रोड्यूस करेगा, डायरेक्ट करेगा, म्यूज़िक लगाएगा। सीन अगर जो है ना सैड है तो सैड जो म्यूज़िक है वो चलाया जाएगा, अगर जो वो सीन है वो काफ़ी ड्रामेटिक है तो ड्रामेटिक म्यूज़िक चलेगा। तो सीन का स्ट्रक्चर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है क्योंकि किसी भी ड्रामे में, किसी भी मूवी में जो सीन है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। जो एक ड्रामा है, जो एक मूवी है, जो एक नॉवल है, वो काफ़ी सारे सीन से मिलकर बनता है। जैसे कतरा कतरा दरिया बनता है, इसी तरह से छोटे छोटे सीन, छोटे छोटे जो इवेंट्स होते हैं वो मिलकर एक मूवी, एक ड्रामा बना लेते हैं। ड्रामा या फिर जो मूवी है वो बन जाती है और लोगों को हर सीन अच्छा लगता है क्योंकि वो इतने बेहतरीन अंदाज से स्क्रिप्ट किया जा चुका होता है, वो इतने बेहतरीन अंदाज से नरेट किया जा चुका होता है। कैरेक्टर्स के इमोशन जो है ना उसके अंदर कन्वे होते हैं। जो कैरेक्टर्स हैं उनका कॉस्ट्यूम, उनके कॉस्ट्यूम, उनके कॉन्फ्लिक्ट्स, वो सा ईच एंड एवरीथिंग उसके अंदर जो ड्रामे का फ़्लो है, उस ड्रामे के जो एलिमेंट्स हैं जब वो सारे मिल जाते हैं, जब उसके अंदर म्यूज़िक डाला जाता है, सिनेमैटिक एलिमेंट्स डाले जाते हैं, वो सारे सिनेमैटिक टेक्निक्स मिलाकर टोटल जो है ना वो ड्रामा बनाते हैं और उसकी तारीफ़ की जाती है, वो ड्रामा हिट चला जाता है। तो वो सारी के सारी जो दाद है, वो सारी की सारी जो मेहनत है वो आपको वसूल हो जाती है। तो ये था एक छोटा सा सीन जिससे मिलकर एक बड़ा ड्रामा, एक बड़ा जो है ना वो फिल्म और एक बड़ा नॉवल बनता है। तो, तो एक सीन को बनाने के लिए हमें जिस प्रोसीजर से गुजरना पड़ता है उसमें नंबर वन हमारे पास गोल एंड ऑब्जेक्टिव आते हैं। गोल एंड ऑब्जेक्टिव से मुराद है कि हर सीन का एक पर्पज़ होना चाहिए और उसी पर्पज़ को वो फॉलो करे जो कि ओवरऑल स्टोरी के हिसाब से ही होती है। तो, तो वो जो एक सीन है वो हमारे पास हमारे कैरेक्टर के ट्रेट्स के बारे में भी हमें बताता है, कैरेक्टर्स को भी रिवील करता है कि कौन सा कैरेक्टर प्रोटैगनिस्ट है, कौन सा कैरेक्टर जो है ना वो एंटेगनिस्ट है। और इसके अलावा जो हमारा प्लॉट है उसका वो उसकी प्रोग्रेस के अंदर उस सीन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। वो हमारे प्लॉट को आगे लेकर चलता है, वो हमें कॉन्फ्लिक्ट के बारे में बताता है कि कौन से लोगों के दरमियान में कॉन्फ्लिक्ट है, कौन से लोगों के दरमियान में जो है ना लड़ाई चल रहा है, इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट है, एक्सटर्नल कॉन्फ्लिक्ट है, यानी वो हमें उस सीन के मुतल्लिक ईच एंड एवरी इन्फॉर्मेशन देता है नंबर टू पर हमारे पास सेटिंग आता है, जिसके अंदर दो चीज़ें ज़रूरी होती हैं। नंबर वन हमारे पास होता है लोकेशन, नंबर टू हमारे पास होता है टाइम। इन्हीं दो चीज़ों से उस नावल, उस ड्रामे का बेस बनता है और ऑडियंस का इंटरेस्ट भी उसी हिसाब से डेवलप होता है। नंबर थ्री पर हमारे पास आता है कैरेक्टर ऑब्जेक्टिव्स। इसके अंदर हम ये देखते हैं कि हमारे कैरेक्टर्स क्या चाहते हैं, उनकी ज़रूरत क्या है, उनके मोटिव्स क्या हैं और उस सीन में उनको क्यों दिखाया जा रहा है, आखिर उस सीन के अंदर उन लोगों का क्या किरदार है। और फिर हमें पता चलता है कि वो कौन से कैरेक्टर हैं जिनके दरमियान में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है और वो जो कॉन्फ्लिक्ट है वो कैसे टेंशन को बिल्ड करता है, वो कैसे उस सीन को आगे लेकर जाता है, ये हमें उस करेक्टर ऑब्जेक्टिव से पता चलता है। नंबर फोर पर हमारे पास आता है कॉन्फ्लिक्ट। कॉन्फ्लिक्ट जिससे मुराद तजाद है। तजाद है दो इंडिविजुअल्स के दरमियान में, तजाद है दो फैमिलीज़ के दरमियान में। वो दिखाया जाता है कि आखिर क्यों है और कैसे है, कब से है, कितने देर तक जो है ना वो रहेगा। तो ये कॉन्फ्लिक्ट उनका एक्सटर्नल है या इंटरनल है, क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट भी दो तरीके के होते हैं। जो एक्सटर्नल होता है उसमें फ़िज़िकल लड़ाइयाँ होती हैं, जो इंटरनल होता है उसके अंदर अंदर ही अंदर आप एक दूसरे को कोस रहे होते हो, तो ये होता है कॉन्फ्लिक्ट। और फिर ये कॉन्फ्लिक्ट कैसे आगे स्टोरी को लेकर चलता है, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है एक सीन में, क्योंकि ये जो कॉन्फ्लिक्ट है ये उस सीन के अंदर तड़के का काम करेगा। नंबर फाइव पर हमारे पास आता है इमोशनल बीट्स। इमोशनल बीट्स से क्या मुराद है? इमोशनल बीट्स से मुराद है वो इमोशनल जर्नी जो कैरेक्टर्स के साथ साथ ऑडियंस की चल रही होती है। ऑडियंस उन कैरेक्टर्स के साथ इमोशनली अटैच हो जाते हैं। आपने अक्सर देखा होगा हमारे घरों में हमारी जो माई होती हैं, हमारी जो बहनें होती हैं, वो एक ड्रामे से काफ़ी ज़्यादा इमोशनली अटैच हो जाती हैं। फिर वो कुछ कैरेक्टर्स को दुआएं दे रही होती हैं और, और कुछ कैरेक्टर्स को बद दुआएं दे रही होती हैं। जो उनका फेवरेट होता है वो हमेशा उसी का साथ देती हैं, चाहे वो गलत भी हो, और जो दूसरा होता है वो उनको नापसंद होता है, फिर चाहे वो जितना मर्ज़ी जो है ना अच्छा हो जाए, उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा। और अगर उनके फेवरेट कैरेक्टर के साथ कोई ट्रेजेडी हो जाए तो उनका तो दिल ही निकल जाता है। नंबर सिक्स पर हमारे पास आता है राइजिंग एक्शन। राइजिंग एक्शन से मुराद है उस सीन के अंदर उस टेंशन को बिल्ड करना, उस टेंशन का आ जाना जिसकी ऑडियंस को बिल्कुल भी उम्मीद नहीं होती कि ऐसा कुछ भी हो सकता है उस सीन के अंदर। तो ये जो क्लाइमेक्स की तरफ हमारी स्टोरी जाती है, हमारा ये जो सीन जाता है क्लाइमेक्स की तरफ, ये एक टर्निंग पॉइंट होता है। ये जो राइजिंग एक्शन है ये वो क्यूरियोसिटी बिल्ड करता है, वो टेंशन बिल्ड करता है, वो स्ट्रेस, वो एनजाइटी बिल्ड करता है हमारे ऑडियंस, हमारे रीडर के लिए कि वो हमारे उस सीन के साथ जुड़े रहें और अपना इंटरेस्ट शो करते रहें। नंबर सेवन पर हमारे पास क्लाइमेक्स, जिसको हम टर्निंग पॉइंट भी कहते हैं, फाइनली फाइनली वो सीन के अंदर आ जाता है जिसका ऑडियंस को बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार होता है। इसमें इंसान को दो ही सूरतें नज़र आती हैं, या तो आर या तो पार। नंबर एट पर हमारे पास आता है रेजोल्यूशन। रेजोल्यूशन में हम अपने सीन को एक ऐसे तरीके से एंड करते हैं कि जो हमारी ऑडियंस है वो बगैर दाद के रह ही नहीं सकती। तो इसके अंदर होता क्या है, जो हमारा पर्पज़ होता है, जो हमारा एम होता है उस सीन को नरेट करने के लिए, वो फाइनली ख़त्म हो चुका होता है। हमने उसको सही से जो है ना नरेट किया हुआ होता है। तो इस तरीके से जो हमारी कहानी है वो अपने रेजोल्यूशन पर पहुंच जाती है और जो ऑडियंस है वो भी काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं।
फॉर एग्जांपल आपने एक ड्रामे, एक सीन के अंदर दो लोगों को मिला दिया है कि अब जो है ना इनकी हैप्पी एंडिंग हो गई है, लेकिन आगे आप उनके बच्चे नहीं दिखाते, आग, आगे जो है ना आप उनका फ्यूचर नहीं दिखाते कि फ्यूचर के अंदर क्या होगा, आपने सिर्फ एक रेजोल्यूशन दे दिया होता है। नंबर नाइन पर हमारे पास आता है ट्रांजिशन। ट्रांजिशन से क्या मुराद है? ट्रांजिशन हम कहते हैं सीन के कनेक्टिविटी को जो कि आगे प्रोसीड होनी होती है, यानी वो जो हमारी फॉलोइंग सीन है उसके अंदर जो ट्रांजिशन आया वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। फॉर एग्जांपल हमारे पास एक लड़की है जो कि बाहर जाना चाहती है, पढ़ना चाहती है, तो सीन के अंदर ये दिखाया जाता है कि उसके पास पैसे नहीं हैं, फिर वो पैसे जमा करती है, बाहर जाती है, पढ़ती है, वापस आती है, एक इंडिपेंडेंट लड़की बन जाती है और उसका जो गोल था वो उसने अचीव कर लिया। तो इस तरह से जो हमारा सीन था उसने एक नैरेटिव फ्लो को मेंटेन रखा, उसके अंदर स्मूथ ट्रांजिशन हुई। नंबर टेन पर हमारे पास पेसिंग आता है, जिसके अंदर हमने उस सीन के टाइमिंग और रिदम को मैनेज करना होता है, हमने ऑडियंस के इंटरेस्ट को मेंटेन रखना होता है उस सीन के साथ। तो ये सारे एलिमेंट्स थे जो कि मिलकर एक सीन बनाते हैं, उसको शेप देते हैं, ऑडियंस के ऊपर एक अच्छा इम्पैक्ट छोड़कर जाते हैं। अब हम देखते हैं इन सारे एलिमेंट्स के हिसाब से हमारे पास एग्जाम्पल जो कि है the Lord of the Flies. ये जो the Lord of the Flies है ये नोवेल भी है और इस पर मूवी भी बना दी गई है। तो हम इस पूरे को यहाँ डिस्कस नहीं करने वाले, इसके सिर्फ एक सीन को डिस्कस करने वाले हैं जो कि कॉन्फ्लिक्ट ओवर द फायर है। गोल और ऑब्जेक्टिव में हम ये पढ़ेंगे एक सीन के अंदर इम्पोर्टेंस ऑफ सिग्नल फायर बताई गई है, क्योंकि वो जो सिग्नल फायर है यानी वो आग का जो जलाना है वो उन बच्चों के रेस्क्यू, उनके सर्वाइवल के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। लेकिन यहाँ पे एक तजाद चल रहा होता है राल्फ और जैक के दरमियान में। जो जो राल्फ है वो हमारी कहानी का हीरो है, जबकि जो जैक है वो हमारे कहानी का विलन है। तो उन दोनों के दरमियान में ये जो तजाद है ये काफ़ी ज़्यादा टेंशन को बिल्ड करता है। तो हमारा ये जो सीन है इसका मीनिंग यहाँ पे तो पूरा हो जाता है। अब हम बढ़ते हैं नंबर टू की तरफ। नंबर टू पे हमारे पास सेटिंग आता है। इस सीन की जो सेटिंग दिखाई गई है वो बीच है। वो बच्चे वहाँ फंस जाते हैं, वो वहाँ पर आग जलाते हैं। ये जो क्रिटिकल लोकेशन है ये सिंबलाइज करती है उनके hope for rescue and the boys connection to civilization. Number three पर हमारे पास कैरेक्टर ऑब्जेक्टिव आ जाते हैं। जो राल्फ है उसका मेन कंसर्न होता है कि वो लोग रेस्क्यू हो जाएं, वो लोग वहाँ से निकल जाएं, जबकि जो जैक है उसके डिज़ायर कुछ और ही होते हैं। वो अपने इमीडिएट डिज़ायर्स को पूरा करना चाहता है, वो हंटिंग करना चाहता है और वो इस रेस्क्यू मिशन पर फोकस नहीं करता, जिसकी वजह से दोनों में तजाद पैदा होता है। नंबर फोर पर हमारे पास आता है कॉन्फ्लिक्ट। दोनों की प्रायोरिटीज़ एक दूसरे से मुख्तलिफ होती हैं, जिसकी वजह से दोनों में एक्सटर्नल कॉन्फ्लिक्ट पाया जाता है। जो राल्फ है वो चाहता है कि वो लोग रेस्क्यू हो जाएं, इसके लिए आग का जलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जबकि जो जैक है वो इसे डिसएग्री करता है, वो उसके ऑर्डर को फॉलो नहीं करता, वो जो है ना हंटिंग करना चाहता है, वो चाहता है कि पावर उसके पास आ जाए। इसी वजह से जो दो लड़के हैं उन दोनों के दरमियान में यहाँ पे जो कॉन्फ्लिक्ट दिखाया गया है वो एक एक्सटर्नल कॉन्फ्लिक्ट है। नंबर फाइव पर हमारे पास इमोशनल बीट्स आते हैं। इमोशनल बीट्स कैसे होते हैं? जब दोनों में लड़ाई चल रही होती है, आर्गूमेंट चल रहे होते हैं कि आग जलेगी आग नहीं जलेगी, तो ये जो आग का जलना और ना जलना है इसमें राल्फ और जैक दोनों के इमोशन दिखाए गए हैं। जो जैक है वो काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव टाइप का होता है, वो गुस्से में आ जाता है, जबकि जो राल्फ है वो काफ़ी ज़्यादा पोलाइट होता है और वो यही फैसला करता है कि आग जलती रहेगी चाहे तुम जो कुछ भी कर लो।
नंबर सिक्स पर हमारे पास राइजिंग एक्शन आता है। राइजिंग एक्शन के अंदर जब लड़के ये देखते हैं कि दोनों एक दूसरे के अपोजिट हो गए हैं और दोनों एक दूसरे से डिसएग्री करते हैं, तो यहीं पे उस सीन के अंदर टेंशन बिल्ड हो जाता है कि कैसे अब दोनों एक दूसरे को लड़ेंगे, एक दूसरे के लीडरशिप को चैलेंज करेंगे। नंबर सेवन पर हमारे पास क्लाइमेक्स और टर्निंग पॉइंट आ जाता है। क्लाइमेक्स और टर्निंग पॉइंट में हम देखते हैं कि जैक जो है ना, वो कितनी कोशिश करता है कि वो उस अथॉरिटी को हासिल कर ले जो कि राल्फ के पास है। सीन के अंदर हमें यही दिखाया जाता है कि वो अपनी ट्राइब बना लेता है, जो सिंबलाइज करता है कि उनके ग्रुप की जो यूनिटी है वो टूट चुकी है। नंबर एट पर हमारे पास रेजोल्यूशन आता है। रेजोल्यूशन यानी ये सीन एंड हो रहा है। इसके अंदर जो सिग्नल फायर है उसको नेगलेक्ट किया गया था, जिसकी वजह से बच्चे अपने रेस्क्यू का एक बेहतरीन मौका खो देते हैं। नंबर नाइन पर हमारे पास ट्रांजिशन आता है। ट्रांजिशन हमारे पास ऐसे हमें दिखाई देता है कि सबसे पहले जब सीन स्टार्ट होता है तो वहाँ पे बच्चों का मेन एम ये होता है कि उन्होंने आग को जलाए रखना है ताकि वो रेस्क्यू किए जा सकें। फिर दोनों में लड़ाई झगड़े होते हैं, फिर दोनों के फॉलोअर्स बढ़ जाते हैं, जो ये रेस्क्यू का अपॉर्चुनिटी होता है दोनों खो देते हैं। तो इस तरह से छोटे छोटे ट्रांजिशन आते हैं सीन के अंदर और ऑडियंस के इंटरेस्ट को अपने साथ ही इंगेज रखते हैं। नंबर टेन पर हमारे पास पेसिंग आता है, जिसका मकसद हमने बताया था कि स्टोरी के फ्लो को मेंटेन रखना है। तो यहाँ पे स्टोरी का जो रिदम स्टार्ट होता है, स्टोरी का जो बैलेंस स्टार्ट होता है, वो यही होता है कि हमने आग को मेंटेन रखना है ताकि हम रेस्क्यू किए जा सकें। लेकिन फिर दोनों में लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है, जो सिग्नल फायर का डिसीजन है वो ख़त्म हो जाता है। तो इस चीज़ ने सीन के अंदर काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्टफुल सीक्वेंस को पैदा किया, जिसकी वजह से हमारी जो ऑडियंस है वो सीन के साथ अटैच रही। तो लॉर्ड ऑफ द फ्लाइज के अंदर ये जो छोटे छोटे एलिमेंट्स थे, इनसे मिलकर एक सीन बना, जिससे हमें उन बच्चों के कॉन्फ्लिक्ट के बारे में पता चला, जिससे हमें उनके सिचुएशन के बारे में पता चला कि कैसे वो पहले एक थे, फिर उनके दरमियान में जो पावर था वो डिवाइड हो गया, दो डिवीजन बन गए, उनका जो रेस्क्यू मिशन था वो इसी वजह से टूट गया और वो वहीं आइलैंड पर फंस गए। तो आज का हमारा टॉपिक structuring a scene यहीं पर ख़त्म होता है, जिसके अंदर हमने पढ़ा कि एक छोटा सा सीन किस तरह बनता है।